नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है प्राइम टीवी पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं प्राइम डिबेट। मैं हूं नितिन कुमार। uttar pradesh में सरकार चुनाव के बाद काम करना शुरू कर चुकी है। चुनाव के नतीजे आए, सैंतीस साल बाद बीजेपी ने बहुत ही अहम मिथक को तोड़ते हुए दोबारा uttar pradesh में अपनी सरकार बनाई। मुख्यमंत्री yogi adityanath uttar pradesh के दूसरी बार लगातार मुख्यमंत्री बने हुए हैं और अब समय है जो जनता से जुड़े हुए मुद्दे हैं उन पर चर्चा करने का। और इसके अलावा सरकार का काम यह है कि जिन मुद्दों को लेकर के चुनाव में विपक्षियों ने उन्हें घेरा था या जिन मुद्दों के बल पर सरकार ने जनता का सपोर्ट अपने पक्ष में मांगा था, अब उन मुद्दों पर चर्चा की जाए, उन मुद्दों पर विचार किया जाए और उसका हल निकाला जाए। और इन्हीं मुद्दों में सबसे अहम मुद्दा है रोजगार का। uttar pradesh के विधानसभा चुनाव के दौरान लगातार विरोधी दलों ने बीजेपी से ये सवाल पूछे थे कि uttar pradesh सरकार ने बेरोजगारी की समस्या पर कुछ भी सोचा क्यों नहीं, क्यों परीक्षाओं के पेपर लीक होते गए, क्यों कोई नई भर्ती नहीं निकाली गई, तैयारी कर रहे युवाओं का भविष्य अधड़ में क्यों सरकार ने रखा। कई सारे सवाल जो थे विपक्षी दलों ने पूछे थे और जवाब में सरकार ने यह कहा था कि हमारी सरकार ने साफ सुथरे तरीके से करीब छह साढ़े छह लाख भर्तियां uttar pradesh में सरकारी की हैं। यह भी कहा गया कि बीती सरकारों में जो भर्तियां हुआ करती थी उन भर्तियों में भ्रष्टाचार बड़े पैमाने पर होता था, एक विशेष वर्ग को सपोर्ट किया जाता था, फाइलें कहीं और से आती थी, लिस्ट कहीं और बनती थी और कुछ और लोग उस पर मुहर लगा करके उसे पास करके लोगों को रोजगार दे दिया करते थे। लेकिन uttar pradesh में जब से बीजेपी की सरकार आई है तब से इस मुद्दे पर काफी कुछ अंकुश लगा और बीजेपी ने साढ़े छह लाख सरकारी नौकरियां uttar pradesh में युवाओं को दी। पूरे चुनाव भर बीजेपी ने इस बात को कहा है। लेकिन अब है पांच साल के बाद का हिसाब किताब देना, हिसाब किताब बनाना और हिसाब किताब शुरू करने का काम, क्योंकि दोबारा uttar pradesh सरकार के रूप में बीजेपी आ तो गई है। संकल्प पत्र में इस बात को भी कह दिया था कि हम बड़े पैमाने पर uttar pradesh में रोजगार देंगे और उसी को देखते हुए अब कहीं ना कहीं uttar pradesh की सरकार, खुद मुख्यमंत्री yogi adityanath इस पूरे मुद्दे को लेकर के काफी सजग है। सीएम yogi adityanath ने भी बीते दिनों लगभग सभी विभागों के जो उनके विभागाध्यक्ष हैं, शासन के जो अधिकारी हैं, जो परीक्षाएं कराते हैं, उन विभागों के अधिकारियों के साथ बैठक करी थी, उनसे रिपोर्ट मांगी थी और सबको ये कहा था कि आप लोग अलग-अलग विभागों में जहां-जहां भर्तियां हो सकती हैं, जहां-जहां पद खाली हैं, उनका डाटा तैयार करिए और 100 दिन के अंदर दस हजार रोजगार uttar pradesh में युवाओं को दीजिए। फैसला तो बहुत बड़ा है, बहुत ही अहम है, लेकिन इस फैसले पर कितनी जल्दी और कितना बेहतर काम होगा ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन कोशिश पूरी है uttar pradesh की सरकार की, बीजेपी की, मुख्यमंत्री yogi adityanath की, कि इस बार जो सबसे बड़ी फांस पिछले चुनाव में बनी थी रोजगार की, इस बार उस फांस पर पहले ही काम कर लिया जाए और युवाओं को रोजगार दे दिया जाए। लेकिन ये रोजगार देने की जो प्रक्रिया है ये कैसे होगी, इस पर सवाल है। क्या एक्शन प्लान बनाया गया है, फॉर्मूला क्या है, किस तरह से डिपार्टमेंट से लिस्ट मांगी जाएगी और कैसे सरकार इन रोजगार की स्थितियों को बेहतर करेगा, लोगों को रोजगार दे पाएगा। जो युवा लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं, जिन्हें पांच साल में मौका नहीं मिला, उनको आने वाले पांच साल की शुरुआत में ही मौका मिल जाना, इसका क्या फॉर्मूला, क्या रोड मैप, क्या एक्शन प्लान सरकार ने तैयार किया है, इस पर चर्चा करना जरूरी है। क्योंकि सबसे अहम सवाल uttar pradesh में अगर कुछ है तो वो रोजगार को लेकर के ही है। बेरोजगारी लगातार समस्या बनी हुई है, युवा सड़क पर है, युवा परेशान है और सरकार ने ये कह दिया है कि 100 दिन में दस हजार रोजगार देंगे, तो कहीं ना कहीं एक उम्मीद की जो किरण है उन युवाओं को दिख रही है। लेकिन अब ये जो भर्तियां हैं, ये भर्तियां कैसे होंगी, कैसे पूरी करी जाएंगी 100 दिन के अंदर, ये भी अपने में एक बड़ा सवाल है। क्या कुछ पुरानी जो भर्तियां uttar pradesh में अटकी हुई हैं उन्हीं को पूरा किया जाएगा? कुछ की परीक्षाएं रुकी हुई हैं, क्या उनको पूरा किया जाएगा? या नए तरीके से नई भर्तियां निकाली जाएंगी, आयोगों को जिम्मेदारी दी जाएगी कि साफ सुथरी तरीके से परीक्षा कराइए, पेपर ऊपर ना आउट हो पाए, और उसको पूरा करके रोजगार देने की प्रक्रिया जो 100 दिन में जो लक्ष्य बनाया है दस हजार रोजगार देने का सरकार ने, उसे पूरा कीजिए। इस पर चर्चा होना बहुत जरूरी है क्योंकि सरकार ने अपने शुरुआती दिनों में ही इस फैसले को ले लिया है और साफ तौर पर मुख्यमंत्री ने इस बात को कह दिया है कि uttar pradesh में रोजगार की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि गवर्नमेंट सेक्टर में ही सबसे ज्यादा रोजगार दिया जा सकता है और उसी गवर्नमेंट सेक्टर से ही उम्मीद सबसे ज्यादा uttar pradesh के युवाओं को रहती है। लंबे लंबे समय तक युवा तैयारी करता है, अपने घरों से दूर रहता है, परीक्षा के लिए फार्म भरता है, लेकिन जब परीक्षा के पेपर लीक हो जाते हैं या परीक्षाएं नहीं होती हैं या फिर नौकरी के फार्म नहीं आते हैं, तो कहीं ना कहीं उम्मीद जो है वो टूट जाती है। लेकिन इस बार सरकार ने शुरुआती चरण में ही इस बात को क्लियर कर दिया है कि हम रोजगार देने की दृष्टि में पूरी तरह से तैयार हैं, काम करने के लिए तैयार हैं और कोशिश हमारी रहेगी कि 100 दिन के अंदर दस हजार रोजगार uttar pradesh में दिए जा सके। रोजगार की कैटेगरी uttar pradesh में अगर देखी जाए तो कहीं ना कहीं अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में बहुत सारी जो भर्तियां हैं, बहुत सारे जो पद हैं सरकारी, वो खाली हैं। लेकिन अब इसकी तैयारी कैसे वो करी जाएगी, क्या एक्शन प्लान बनाया गया है, कैसे बीजेपी इस पर काम कर रही है, कैसे सरकार इस पर काम कर रही है, आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे। और इस पर भी चर्चा करेंगे कि क्या 100 दिन में यह मुमकिन है कि uttar pradesh में 10,000 युवाओं को रोजगार दिया जा सकता है, या फिर सिर्फ एक बार फिर कहने की बात है। एक रिपोर्ट देखिए और उसके बाद मैं इस डिबेट को शुरू करता हूं।